नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभय सिंह और आपका बहुत बहुत स्वागत है स्मार्ट स्टडी विद अभय पर। आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज जो है हम लोग सैनिक स्कूल में एडमिशन लेने के लिए जो एंट्रेंस टेस्ट होता है, तो क्लास 6 के लिए आज हम लोग मैथ का सिलेबस देखने वाले हैं कि क्लास 6 में एडमिशन लेने के लिए जो एंट्रेंस टेस्ट होगा तो जो मैथ का सिलेबस है वो क्या-क्या है और किस टॉपिक से जो है आपके सवाल पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दे रहे हैं दोस्त कि आपका जो टोटल प्रश्न है, प्रश्नों की संख्या मैथ में वो टोटल 50 होती है और उसके लिए जो निर्धारित अंक है वो 150 है दोस्तों। ठीक है, तो चलिए आइए एक एक चैप्टर को हम समझ लेते हैं। सबसे पहला आपका चैप्टर है प्राकृतिक संख्या दोस्तों। ठीक है, प्राकृतिक संख्या का मतलब नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर से सवाल आते हैं। इसके बाद आपका जो दूसरा टॉपिक है वो है आपका एलसीएम और एचसीएफ। ठीक है, एचसीएफ और एलसीएम ध्यान देंगे। नेक्स्ट है आपका एकात्मक विधि, एक एक नियम जिसको बोलते हैं। अगला है आपका भिन्न, फ्रैक्शन से क्वेश्चन आ जाएंगे। नेक्स्ट है आपका निष्पत्ति और अनुपात, जिसे हम रेशियो और प्रोपोर्शन बोलते हैं ना दोस्त, उससे क्वेश्चन आ जाएगा। इसके बाद लाभ हानि हो गया, यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस हो गया। सरलीकरण से भी क्वेश्चन आएंगे, जिसे हम सिंप्लीफिकेशन बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका औसत, औसत से भी आपके प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसे हम एवरेज बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका प्रतिशत यानी कि परसेंटेज। नेक्स्ट है आपका क्षेत्र और परिधि, एरिया वगैरह से भी, परिमि जिसको पेरीमीटर बोलते हैं, उससे क्वेश्चन आपके आ जाएंगे। इसके बाद आपका हो गया सरल ब्याज हो गया, ठीक है। इसके बाद आपका रेखा और कोण हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है आपका तापमान, और आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है आपका इकाइयों का रूपांतरण। इसके बाद रोमन अंक से भी सवाल पूछे जाते हैं, कोण के प्रकार भी पूछे जाएंगे, ठीक है ना। सर्किल हो गया। इसके बाद आपका घन और घन के आयतन से भी क्वेश्चन आते हैं। फिर इसके बाद प्रधान और समग्र संख्या हो गई। फिर इसके बाद सामान्य संख्या हो गया। नेक्स्ट आपका जो टॉपिक है वो है आपका दशमलव संख्या। फिर इसके बाद गति और समय से भी कुछ क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। फिर संख्याओं की संक्रिया हो गया। फिर आपका पूरक और संपूरक कोण से भी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट आपका जो चैप्टर है वो है भिन्न की व्यवस्थापन। तो ये दोस्तों जो है मैथ के जो टोटल जो टॉपिक्स हैं उसको मैं कवर करा दिया इस वीडियो में। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। फिर भी कुछ भी सवाल पूछना है मेरे दोस्तों, आप कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं। और आप तो यूट्यूब का एल्गोरिदम जानते हैं मेरे दोस्त कि जितना आप वीडियो को लाइक करेंगे उतना ही वीडियो को रिकमेंड करेगा। सो प्लीज़ यार, एक सेकेंड का टाइम लगता है वीडियो को लाइक करने में, लाइक करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए thank you and जय हिंद दोस्तों।